PC Jewellers के शेयर में काफी तगड़ा उछाल आया है। अगर आप एक महीने पहले खरीदे होते तो 100% रिटर्न मिल चुका है इसमें। क्या अब ये बेचने का समय आ गया है? और वैल्यूएशन की दृष्टि से क्या है इसकी फेयर वैल्यू? आइए जरा चलकर समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले अगर PC ज्वेलर्स की बात करें तो डिमांड अब बढ़ती जा रही है, शादी का सीजन शुरू हो जाएगा। अब यहां पर देखिए, फिलहाल जो लोग अपना शादी के सीजन को हाई प्राइस को अवॉइड करना चाहते हैं वो बरसात के सीजन में खरीदते हैं, क्योंकि यहां पर थोड़ी डिमांड कम रहती है। इसलिए ये ज्वेलरी बिजनेस जो क्वार्टर होता है थोड़ा टफ क्वार्टर होता है, बट कोविड का इंपैक्ट की वजह से अब शादी काफी तगड़े तरीके से हो रही है, तो सेल्स जो है इस क्वार्टर और अगले क्वार्टर में काफी पॉजिटिव इंपैक्ट रहेगा। अगर PC Jeweller की लेटेस्ट खबर के बारे में बात की जाए तो देखिए 10% का अपर सर्किट कंटिन्यूअसली लगा पड़ा है, इसमें 5%, 10%, 20% और ये सैंतालीस रुपए के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। इसकी फेयर यहां पर देखें, ये करीब 106% इंक्रीज किया है इसने। 23 रुपए का जो लो लेवल बनाया था उसके बाद से कंटिन्यूअसली ऊपर ही ऊपर सर्किट में चला जा रहा है। पॉसिबल टर्न अराउंड हो सकता है, जो एनपीए हैं उनको रीएड्रेस करने की बात चल रही है। इन्होंने यहां पर account of restriction operation and liquidity constraint जो जिसकी वजह से एनपीए बन गए थे, अब सिचुएशन इंप्रूव हो गई है और कंपनी का जो पॉजिटिव इंपैक्ट आ रहा है थ्रू their operations, वो इनके लिए यहां पर पोटेंशियल रिजोल्यूशन प्लान की बात चल रही है, जो कि आगे चलकर अगर ऐसा होता है तो कंपनी के लिए काफी अच्छी सहूलियत बन सकती है। Impact of import duty government ने बढ़ाई थी, आपको पता होगा, जिसकी वजह से प्राइस काफी तेजी से उड़ गया था। बट अब इस इंपोर्ट ड्यूटी हाइक, अब ये Stock market जो ज्वेलरी के स्टॉक है उन पे थोड़ा नेगेटिव इंपैक्ट था, पर ये इसने डिफाई द ग्रेविटी किया है और ऑलमोस्ट 100% इंक्रीज हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपना सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड का जो फाइन लगाया था 1 करोड़ रुपए का 4 इंडिविजुअल के लिए, उसको साइड में रख दिया है और कहा है कि alleged insider trading activity share of PC Jeweller जो 2018 में थी, दैट सेबी का रूल को अलग कर दिया है। और PC ज्वेलर्स ने अपना resolution after borrowing account turn NPA, और ये इसके लिए 13-14 बैंक जो इनके कंसोर्टियम है including State Bank of India, ये इसको अब रिस्ट्रक्चरिंग की बात चल रही है। यहां पर जो इनका एबिटा है वो 34 करोड़ के आसपास है। अब देखिए दो मेन कारण है इनके PC ज्वेलर्स के जो इतनी तेजी से ऊपर बढ़ रहा है। दो कारण की वजह से इसने काफी उछाल किया है। ये दोनों के दोनों कारण ट्रेडिंग सर्कल के बेस्ड न्यूज है, इसको take it with a pinch of salt. सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसको खरीदने की बात की कर जा रही है। अगर ऐसा होता है तो इसके लिए ड्रीम हनीमून पीरियड शुरू हो जाएगा, जिसमें कंपनी को अगर कोई ओवरटेक करता है तो पोटेंशियली एक बड़ा अच्छा ऑफर मिल सकता है शेयर होल्डर के लिए। देखिए हम बात कर रहे हैं यहां पर ब्लू स्टोन कंपनी की।
कीरा अडवाणी जी इनकी ब्रांड एम्बेसडर हैं और इन्होंने इसके लिए यहां पर अगर फाइनेंशियल पैरामीटर देखे जाए ब्लू स्टोन के रेफरेंस में तो देखिए करीब करीब 285 करोड़ का एक्सपेंसेस है और करीब 260 करोड़ के इनके रेवेन्यू है। तो अभी इस साल में यहां पर लॉसेस तो हैं 13 करोड़ के आसपास, बट जो लॉसेस हैं कम होते जा रहे हैं और आगे चलकर इनको टर्न अराउंड प्रॉफिटेबिलिटी बनती चले जाएगी। अगर एक्सपेंस ब्रेकडाउन देखा जाए तो यहां पर जो सबसे मेजर इनका एक्सपेंस है वो है कॉस्ट ऑफ मटेरियल। देखिए ऑलमोस्ट ये इसका 80, 75 टू 80% के आसपास इसका कॉस्ट है, जो टोटल कॉस्ट है 194 करोड़ के आसपास। जो सेकंड लार्जेस्ट है इसके में वो है जो हॉलमार्क सर्टिफिकेशन एंड अदर, और उसके अलावा employ benefit and other expenses, IT के एक्सपेंस भी इनके रिलेटिवली कम ही है, इतने ज़्यादा नहीं है। तो उस हिसाब से कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा फायदा होगा जब कंपनी की डिमांड बढ़ेगी। अभी यहाँ पर एबिटा नेगेटिव है कंपनी के लिए, ब्लू स्टोन के लिए, और ये अभी आईपीओ आने वाला है, अभी आईपीओ नहीं आया। सेकंड केस, अगर लोन रिस्ट्रक्चर होता है, जैसा यहाँ पर जो प्राइवेट बैंक है उन्होंने हामी भर दी है, बट पब्लिक सेक्टर बैंक ने अभी कंफर्मेशन नहीं दिया है। अगर ऐसा होता है तो ये इनके लिए बैंक्स के साथ जो एक्टिव डिस्कशन हो रहा है, अगर फ्रूटफुल निकलता है तो दोनों कंपनीज के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। यहाँ पर it will lead better margin for this particular PC jeweller company. Corporate action, volume is going definitely higher. और एक आपके लिए बुक रिकमेंड जरूर करेंगे, रिच डैड पुअर डैड। एक इसकी सेइंग है, do not work to earn money, work to learn. अगर आप सीखना ऑब्जेक्टिव होगा तो ही आप लॉन्ग टर्म में अपना पूरा का पूरा जो भी आपका फ्यूचर ऑब्जेक्टिव है, कहीं ड्रीम वेकेशन है, आपका हनीमून प्लान कर रहे हैं कहीं, तो वो सारी की सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी एडवांटेज हो सकता है अगर आप इसको फॉलो करें। जून के मंथ में ये रही हमारी टोटल अर्निंग, दो लाख साठ हजार रुपए की अर्निंग की है। बट इंपॉर्टेंट बात यह है, छह ट्रेड की, छह में चाहे किसी में एक हजार रुपए का ही प्रॉफिट मिला है, बट ओवरऑल अच्छा प्रॉफिट रहा है इस तरह से। अगर PC Jeweller की मार्केट कैप देखी जाए तो 2200 करोड़ की कंपनी है और हर दिन 50 लाख के आसपास शेयर एंड एक्सचेंज से 50% की डिलीवरी होती है। और देखिए इसके जो बिजनेस है, रेवेन्यू गिरता जा रहा है, 10,000 करोड़ से गिरकर 1,600 करोड़ का आसपास इसका रेवेन्यू रह गया। तो इनको डेफिनेटली ऑपरेशन में इंप्रूवमेंट लाना है और उस हिसाब से लॉस भी जो है 391 करोड़ का लॉस था पिछले फाइनेंशियल ईयर में। प्रमोटर होल्डिंग 54% है और पब्लिक की होल्डिंग करीब 42% के आसपास है यहाँ पर। अगर पब्लिक होल्डिंग में देखी जाए तो L I C one point four nine percent, corporate bodies two point six percent, H U F two point five nine, Naresh Mittal H U F one point eight और एन आर आईज के पास 1.2% की होल्डिंग है। टेक्निकल्स अगर देखा जाए, उससे पहले अगर वैल्यूएशन की बात की जाए तो हमारे हिसाब से जो फेयर वैल्यू की अंडर वैल्यू रेंज है 30 रुपए के नीचे तो अंडर वैल्यू रहेगा। फेयर वैल्यू रेंज वो रेंज है जहां पर ये काफी टाइम घूम सकता है, 35 रुपए से 55 रुपए की रेंज जो ये रहेगी। और ओवर वैल्यू जोन है जहां पर अगर जाए तो आप उसमें एग्जिट कर सकते हैं, 60 रुपए से 100 रुपए के आसपास इसकी ये वैल्यूएशन रहेगी। अब देखिए इन्होंने काफी बड़े लेवल का यहाँ पर अपने पास में प्रोडक्शन रखे हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स बनाते हैं और अलग-अलग थीम लेके आते हैं ताकि जो फीमेल फेटर्निटी है वो इसको काफ़ी अच्छी तरीके से अपने पास ले सकती है और डायमंड ज्वेलरीज पर काफ़ी अच्छी डिस्काउंट भी देते हैं। और देखिए आप चाहें तो पंद्रह हज़ार से इस उनका डायमंड शुरू हो सकता है और साथ-साथ में आप ज्वेलरीज को, अपना गोल्ड को भी इनके साथ ट्रेड कर सकते हैं, ऑनलाइन ई डिजिटल गोल्ड को खरीद सकते हैं। और बड़े पेंडेंट और अदर अदर डिफाइन इनके पास में काफ़ी बड़े-बड़े लेवल के डिज़ाइंस हैं इस तरह से अगर देखा जाए तो। अब इन्होंने जो प्राइस एक्शन मूव हुआ था उसमें इन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है कि they do not have any such price sensitive information which may have the bearing on the price and required disclosure aforesaid. तो यहाँ पर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को इन्होंने, संजीव भाटिया जी ने, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, ये क्लैरिफिकेशन भेजा है। बट भाव देखिए फोर्टी सेवन रुपीज फोर्टी फाइव पैसे का कल भी अपर सर्किट लगा है और यहाँ से जो चढ़ना शुरू किया इसने चौबीस रुपए से सीधा ऑलमोस्ट डबल हो गया है, तेईस रुपए से ऊपर बढ़कर काफी अच्छा मोमेंटम दिखाया है स्टॉक ने। देखिए काफी टाइम कंसोलिडेशन किया था इसने, जो लो लेवल बनाया था आठ रुपए के आसपास और अब ये फोर्टी सेवन के आसपास कारोबार कर रहा है। यहां पर अगर वॉल्यूम के हिसाब से देखा जाए तो पिछले आठ दस दिनों में काफी तकड़ा वॉल्यूम है, बारह million share on average hand exchange हो रहे हैं पिछले सात दिनों से, तो ये बहुत अच्छा मोमेंटम रहेगा। बट बुलिंजर बैंड की कैंडल पूरी बाहर बनना, ये देखिए कल की कैंडल जो बनी है पूरी की पूरी बाहर बनी है, ये क्लियर इंडिकेट करता है कि अब यहां से हो सकता है थोड़ा करेक्टिव मोड आए। बैंडविड्थ भी करीब सत्तानवे के आसपास होगी, जो काफी हाई बैंडविड्थ मानी जाएगी इसकी। आरएसआई का लेवल ऑलमोस्ट नाइंटी थ्री के आसपास है, तो ये एक ओवरबोर्ड जोन है दोनों पैरामीटर पर, इसको यहां पर खरीदने की सलाह नहीं देंगे। ये हो सकता है करेक्टिव आए और तब आप इसमें री एंटर कर सकते हैं। जिन्होंने लो लेवल पर लिया है उनको भी प्रॉफिट बुक करने की सलाह दी जाएगी। यहां पर मैकडी की तरफ से बाय सिग्नल जनरेटेड है और एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर भी जो इसका सपोर्ट रहेगा ट्वेंटी नाइन रुपीज के आसपास रहेगा। यहां पर टेक्निकली ये काफी ओवरबोर्ड जोन में है, यहां पर फ्रेश एंट्री की सलाह हमारा चैनल बिल्कुल नहीं देगा। चाहे तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं टू नाइनटी नाइन का एडवांस पैकेज लेकर यूट्यूब के पेड मेंबर बनकर। Please consult financial adviser. जय हिंद, जय भारत, बाय।